नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है खब्रोक्योर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर कोरोना सैंपलों की जिनों सिक्वेंसिंग हुई शुडू गया में मिले छे नए संक्रमत प्यांकी मेता ने बताया अपने प्रियास का गुरू मंत बिहार के एक लाग सक्षकों की अंगूठे का निशान का हो रहा मिलान अगवाने सुल्तान गंजबुल को लेकर बड़ा अपडेट आया सामने बिहार स्टेफ ने साल 2023 में इतने Most Wanted अप्रागियों को किया गिरफतार इसके साथ ही बरते हैं शाम तक की बड़ी खबरों के और वस्तार से BSEB लेगा 4 लाख नियोजस सक्षकों की सक्षमता परिक्षा बिहार सरकार के सक्षा विवाग के द्वारा बिहार के 4 लाख नियोजस सक्षकों की सक्षपना परिक्षा लेने के लिए बिहार विद्याले परिक्षा समीती यानि की बिहार बोर को जिमेदारी दी गई है बता दे कि इस बाड़े में विवाग के ओर से बीते दिन आदे शारी कर दिया गया है मालुम हो कि राजिस सरकार के द्वारा पुरू में सिक्षक नियमावाली में बदलाओ कर उन्हें राजिकर्मी का दर्जा देने के लिए बीपेसी की परिक्षा पास करने की बाधिता रखी गई थी जिसके बड़े अस्तर पर विरोध हुआ इसके बाद मुख्यमंत्री नितीश कुमार के द्वारा एलान करते वे कहा गया कि वे नियमावाली को बदलेंगे जिसके तहट नियोजिस सक्षक अब एक सामाने सक्षमता परिक्षा देकर राजिकर्मी बन सकते हैं बता दे कि नियोजिस सक्षकों को इस परिक्षा में तीन बार शामिल होने का मौका दिया जाएगा कोरोना सैंपलों की जिनोम सिक्वेंसिंग हुई शुड़ू गया में मिले 6 नए संक्रमित राजी में अभी तक पाई कै कोरोना पॉजिटिव मरीजों के सैंपलों की जिनोम सिक्वेंसिंग का काम शुड़ू हो गया है और अब यह माना जा रहा है कि आने वाले 10 दिनों में इस काम को पूरा कर लिया जाएगा जिसके बाद हमें यह जानकारी मिल सकेगी कि बिहार के मरीजों में पाय गया कोरोना वाइरस किस प्रकार का है आपके जानकारी के बता दे कि कोरोना मरीजों के सैंपलों की जिनों सिक् में गया में एक्टिव करोना मरीजों की संख्या 14 है और यह सभी होम आइसोलेट है प्रियांगी मेता ने बताया अपनी प्यास का गुड़ो मंत्र बीते दिन बिहार लोग सेवा योग के द्वारा बीपीसी और 60 मुख्य परिक्षा का फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया गया ह खुद ही पटना में रहकर बीपीसी और यूपीसी की तैयारी कर रही है उन्होंने कहा कि मैं टेक्स्ट बुक पसंद करती हूँ जब आप मेंस देते हैं तो जब तक आपने पढ़ा नहीं हूँ तो फिर आपको लिखने में दिक्कत होगी इसलिए मैंने इंटरनेट पर दि देखे तो बीपीसी की सलेबस में काफी बदलाव आया है वैसे मुझे नहीं लगता है कि बीपीसी और यूपीसी में बहुत जादा फर्क है बिहार के लिए थोरा सा अलग से पढ़ना पढ़े जैसे बिहार का एकनॉमिक सर्वे है इन सब को पढ़ने में एक से दो महीना ल लेकर कहा गया है कि बागों के अनकूल बहतर महल और आसानी से भोजन उपलब्ध होने से यह संभव हो पाया है वीटियार प्रशासन के नसार पहले से नर्मादा मिला कर चोवन बाग और एक करीब एक दरजन शावक जंगल में मौजूद है वहीं बाग विसेसंक्यवा ची अनुस्ठान 22 जनवरी को एउध्या में रामलला की प्रान प्रतिस्था कारिक्रम को लेकर आज यानिकी 16 जनवरी से यूपी के कई मंदिरों में रसेज पूजा पाठ का आयोजन हो रहा है वहीं प्रान प्रतिस्था के पहले सुप्शंसकारों का प्राडम्भ हो चुका है जो कि 21 जनवरी 2024 सक चलेगा जिसके तहट आज सबसे पहले 16 जनवरी को प्राश्यत और कर्मकूटी पूजन का आयोजन किया गया है तो वहीं कल 17 जनवरी को मुर्ति का परिस्थर प्रवेश 18 जनवरी को तर्थ पूजन जलियात्रा चला दिवास और गंधाव दिवास 19 जनवरी की सुभा को औसधा दिवास केसरा दिवास घृता दिवास और 19 जनवरी की शाम को धानिया दिवास 20 जनवरी की सुभा को सरकरा दिवास फरा दिवास औ और 20 जन्वरी की शाम को पुश्पा धिवास, 21 जन्वरी की सुभा को मध्या धिवास और 21 जन्वरी की शाम को सहीया धिवास का आयोजन किया जाएगा। बिहार के एक लाग सक्षकों के अंगूठे के निशान का होड़ा हमिलान बिहार स्टीफ के दोरा के दोरा जानकारी देते वे बताये गया है कि बिहार स्टीफ के दोरा कुख्यात अपरादियों नक्सलियों मावादियों और हतियार तसकरों पर कारवाई करें गरते वे वर्स 2020 में कुल 547 मोस्ट वांटेड को गिरफदार किया गया है इसमें से एक लाग का एक इनामी अपरादी 50,000 के 13 और 25,000 के 12 इनामी अपरादी शामिल है जबकि वर्स 2021 में 299 और वर्स 2022 में 283 कुख्यात अपरादी गिरफदार किये गये थे वहीं अगर हतियार की बात करें तो वर्स 2023 में 241 देशी हतियार 15 रेगुलर हतियार 8760 जिंदा कार्तूस और 3,7580 बड़ा मत किया गया है पता कि दे कि अप्पल इस मुख्याले के द्वारा अपरादी की सूशना देने वाले आम रक्ति को इनाम देने की घोशना की गई है जिनका नाम गुप्त र बिहार के मुख्यमंतरे नितीश कुमार का ड्रीम प्रोजेक्ट अगवानी सुल्तान गंजपुल जो बीते साल जून महीने में धाराशाई हो गया था उसको लेकर एक नया अपडेट सामने आया है बता दे कि अवस्पुल के पिलर संख्या 3-16 के बीच का सूपर को खोलने का काम शुरू कर दिया गया है जो की केवल सहित खोले जाने वाले हैं बता दे कि निर्मान एजिंसी एस पी सिंगला कंस्ट्रक्शन प्राइवेट लिमिटेड और बिहार राज्य पुल निर्मान निगम के द्वारा चार डजाइन हायर अथरौटी को भेजा गया है जिसमें से एक हिस्रुखती होने के बाद पुल का निर्मान होगा आपकी जानकारी के लिए बता दे किस पुल का निर्मान एक हजार एक सोननासी करोड रुपे की लागस से होड़ा है लगजरी कार्शे सराब की बड़ी खेप पुलस ने किया बड़ा मत बिहार में पुन रूप से शिराब बंदी है से तो हम सबी वाकिफ है लिकन इसके बावजूद भी आए दिन शिराब तसकरी से जुड़े मामने सामने आते रहते हैं लेकिन इसके बावजूद भी सराब तसकरों के द्वारा नए नए तरीकों से तसकरी को अंजाम दिया जा रहा बता दे कि ताजा मामना मुझपर पुर्जले के सरया धाना चेतर के सरया बाजार का है जहां गुपत सूशना के आधार पर सरया धाना प्रभारी के द्वारा पुलस बलके सहयोग से काडवाई करते वे यूपी से दर्भंगा के ओर आ रही एक लगजरी वहां से विदेशी शराब की बड़ी खेब बडामत की गई है और साथी पुलस के द्वारा इस तोरान चार तसकर के भी गिरफतारी की गई है जिनसे आगे की पूछताच की जा रही ताकि काडवाई को पूरी की जा सके बता दे किस बात की जानकारी सरयया स्टीपियो कुमार चंदन के द्वारा दी गई है पटना के रास्ते दिल्ली जाने वाली तेजस राजधानी का परिचालन शुरू 16 जन्वरी यानी की आज से मालदा भागलपूर जमालपूर क्यूल पटना के रास्ते पहली बार नई दिल्ली के लिए तेजस राजधानी का परिचालन शुरू हो गया है परिचालन शुरू करानी की मांग बीते 20 वर्सों से की जा रही थी इसके लिए आंदोलन भी किया गया था बता दे की नई तेजस राजधानी एक्सप्रस में सीटो की बुकिंग एक माह पहले ही हो गई है तेजस राजधानी एक्सप्रस में 11 कोच, AC 3 के रहेंगे, 2nd AC के तीन कोच और एक प्रथम बातानुकुलिक कोच होगा एक पैंट्री कार, दो पावर कार, सहित को लठार कोच होंगे, यात्रियों की डिमांड या भीरी के बाद इसमें कोचो की संख्या बढ़ भी सकती है महावीर मंदर रामलला को भेट करेगा सोने का तीरधनुस अमावा राम मंदर न्यास के सचीव के तोर पर आचारे किशोर कुनाल के द्वारा बिहार की राजधानी पटना के महावीर मंदर के ओर से अयोध्या में रामलला को श्री राम जन भूमी मंदर न्रमान समीती के अध्यक्ष निर्पिंद्र मिश्र को 1924 को सोने का तीरधनुस भेट के रूप में सौपा जाएगा पता दे कि सोने का या तीरधनुस धाई किलो वजन का होगा जिसे चिन्नाई की कम्पनी के द्वारा तयार किया गया है वहें इसके लावा महावीर मंदर के ओर से अयोध्या में हो रहे राम मंदर के निर्मान में 10 करोर रुपे के सहयोग राशी भी दी गई है जसमें से अंतिम बचवे 2 करोर रुपे 19 शनवरी को दिये जाएंगे महावीर मंदर नियास के सचीव आचारे किशोर कुनाल के द्वारा दी गई जानकारी के नुसार वर्स 2020 में जिस दिन स्री राम जनभू में तर्थ छेतर क्रस्ट का खाता खोला था उससे दिन महावीर मंदर के ओर से 2 करोर रुपे की पहली किस्त दी गई थी भारत जोरो निया यात्रा के लिए बिहार में बना ऐसा रूर करडिया में कहां होगा बंगाल के चिकन नेल वाले रास्ते से यात्रा बिहार के कसंगंज में प्रवेश करेगी सबसे बड़ी बात या है कि सिमांचल का छेतर कॉंगरस का स्टाइक होल रहा है विप्रीत प्राजनिते का पर इस सीटियों में इस इलाके में कॉंगरस की 5 वे डारी ठोकी गई है उन्होंने कहा कि हाजिपूर सीट से लोजपा राम विलास का प्रत्याशी ही चुनाव लड़ेगा इसके साथ उन्होंने बागवान राम को लेकर तेज प्रताप यादव के द्वारा दिये गए ब्यान पर टिपने देते वे कहा कि 21 सदी में इस तरह की बाते करना कितना उचित है यह सब जानते हैं इसके साथ ही चिराग पासवान के द्वारा मुख्यमंत्री नितीश खुमार के लालू प्रशाद के दही चुरा बोज में शामिल होने को लेकर कहा गया कि मुख्यमंत्री के चहरी को पहचानना इतना आसान नहीं कब खुश होत उनकी बॉडी लाइंग्वेज परिस्थितियों के हिसाब से बदलते रहती है खर्मास खत्म हो चुका है और मुख्यमंत्री सवालों के घेरे में हैं जो उनकी परिस्थिति को बदलने के लिए काफी है प्रान प्रतिस्था समारों के लिए MS धोनी को मिलान निमंत्रन 22 चनवरी को योधिया में भगवान रामलला की प्रान प्रतिस्था समारों में शामिल होने के लिए राष्ट्रे स्वम सेवक संके सहप रांत सचीर धनाजय सिंग के दौरा भारतीय टीम के पुर्व वर्ड कप विजयता कप्तान महिंदर सिंग धोनी को रांची में उनके घर पढ़ने ओता दिया गया है बता दे गस्दुरान बीजेपी के प्रदेश संगठन महासचीव करमवीर सिंग्र भी मौजूद थे मालुम हो कि स्री राम जन्भूमी तर्थ चेतर ट्रस्ट के द्वारा देश के 6,000 से अधिक लोगो को निमंतरन भेजने का जिम्माली आ गया है जानी आग बिहार में क्या है पिट्रॉल डीजल के रेट बिहार में आज यानी मंगलवार को पिट्रॉल डीजल के रेट जारी के गए सिवाद राजधानी पत्ता में आज पिट्रॉल 107.24 रुपे और डीजल 94.94 रुपे प्रति लीटर में मिल रहा है मुझपर पून्य पिट्रॉल 107.9 रुपे और डीजल 94.7 रुपे प्रति लीटर है वहीं पूनिया में पिट्रॉल की कीमत 104.6 रुपे और डीजल कीमत 95.3 रुपे प्रति लीटर है बता दे कि बिहार में पिट्रॉल कारेट सबसादा किसंगंज में है जहां पिट्रॉल 109.35 रुपे प्रति लीटर और डीजल 95.9 रुपे प्रति लीटर की दर से मिल रहा है अब बरते हैं आज के पांच सवाल की उड़ापारा पहला सवाल है गया में एक्टिव कोरोना मरीजों की संख्या कितनी है? उप्शन ए 13, उप्शन B 14, उप्शन C 36, उप्शन D 6 इसका सही उत्तर है उप्शन B 14 अगला सवाल बिहार STF ने साल 2023 में कितने मोस्ट वांटेड अपराधियों को किरिफतार किया है? उप्शन A 500, उप्शन B 525, उप्शन C 547, उप्शन D 560 इसका स्तही उत्तर है उप्शन C 547 अगला सवाल अगवानी सुल्टान गंच पुल का नणमान कितने करोड उपए की लागस से हो रहा है? उप्शन A 1189 करोड उपए उप्शन B 1000 करोड उपए उप्शन C 947 करोड उपए उप्शन D 560 करोड उपए इसका सही उत्तर है उप्शन E 1189 करोड उपए अगला सवाल तेजस राजधानी एक्सप्रेस में कितने कोच AC 3 के रहेंगे? उप्शन A 11, उप्शन B 10, उप्शन C 9, उप्शन D 8 इसका सही उत्तर है option A 11 अगला सवाल और सच्वी BPSC की टॉपर कौन है? option A सौरवरंजन, option B प्रेडना सेंग, option C अंजली प्रभा, option D प्यांगी मेता इसका सही उत्तर है option D प्यांगी मेता जिन्होंने हमाया दुर पूछ के सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है इसके साथ ही बरते हाज के सवाल की उराज का सवाल है आपके नुसार प्रतियोगी पड़क्छाओं की तैयारी के दोरान छात्रों को किन किन बातों पर विशेज इस्थ्यान देना चाहिए अपना जवाब हमें उमारी कॉमेंट सेक्शन मलिक का जरूर बताएं आज के लितना ही बिहार के तमाम कबड़ों के साथ बनेर हने के देखते रहें अगर आप यूटूब से देखर चान को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेस्बुक से देख रहें तो पीस को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद